फ्रेंड्स, katori blouse की परफेक्ट तरीके से फिटिंग करने में बहुत से लोगों को परेशानी आती है, तो बस आपको Blouse Fitting करने से पहले एक छोटा सा काम करना है और वो क्या है आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस प्रकार से सामने के दोनों पल्लों को रेडी करके रखा हुआ है और इसमें मैंने अभी कमर पट्टी अटैच नहीं किया है, हुक पट्टी आई पट्टी भी नहीं लगाया है। देखिए katori blouse के सामने के पल्ले की सिलाई करते वक्त आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना है, इसका वीडियो मैंने पहले शेयर किया हुआ है। उस वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे से डिटेल में बताया हुआ है। वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने पीछे का भी पल्ला इस तरह से रेडी करके रखा हुआ है और मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि आपको सबसे पहले पीछे का पल्ला रेडी करना है, उसके बाद ही सामने का पल्ला रेडी करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने फ्रंट और बैक दोनों पल्लों को इस तरह से रेडी करके रखा हुआ है। अब देखिए सामने का पल्ला हम इसके ऊपर रखेंगे, क्योंकि हमने देखिए अभी कमर पट्टी अटैच नहीं किया है। तो अब सबसे पहले हम देखेंगे कि ये हमारा सामने का पल्ला पीछे के पल्ले से कितना बड़ा है। तो देखिए इस प्रकार से बराबर शोल्डर से शोल्डर मिला के रखेंगे और फिटिंग वाला जो ये कट लगा हुआ है इसमें दोनों कट्स को हमें आमने सामने मिला के रखना है इस प्रकार से। और नीचे की तरफ देखेंगे कि ये कितना बड़ा है। तो देखिए सामने का पल्ला हमारा बिल्कुल आधा इंच बड़ा है और यहाँ पर हम कमर पट्टी अटैच करेंगे तो ये बराबर यहाँ पे हो जाएगा। तो सामने का और पीछे का पल्ला ये बराबर हो जाएगा कमर पट्टी अटैच करने के बाद। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले कमर पट्टी अटैच कर लेते हैं सामने के दोनों पल्लों में। तो देखिए अभी हम सबसे पहले पीछे वाला पल्ला साइड में रखेंगे और अभी हम देखिए यहाँ पर कमर पट्टी अटैच करेंगे। तो दो इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है और इसको देखिए इस प्रकार से सीधी साइड के ऊपर रखेंगे और इस प्रकार से आधा इंच की दूरी से एक सिलाई लगा देंगे। इसी प्रकार से हम दूसरे वाले पल्ले में भी लगा लेंगे कमर पट्टी। तो फ्रेंड्स आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और साथ ही में वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक करना ना भूलिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने कमर पट्टी अटैच कर ली है। अब इस पट्टी को हम इस तरह से पलटेंगे और सीधी साइड के ऊपर से हमें यहाँ पे इस तरह से दबाव के लिए सिलाई लगानी है। तो दोनों पार्ट्स में हम इस तरह से सिलाई लगा देंगे दबाव के लिए। देखिए Blouse Fitting करने से संबंधित मैंने और भी वीडियोस बनाए हुए हैं, अपने चैनल पर शेयर किए हुए हैं। अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको वो मेरे चैनल पेज पर मिल जाएंगे, आप वहाँ देख सकते हैं। अब देखिए इस पट्टी को हम साइड साइड से इस तरह से थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे और उसके बाद हम इसको उल्टी साइड पलट देंगे। तो दोनों पार्ट्स में हम इसी प्रकार से इस पट्टी को थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर लेंगे। देखिए कमर पट्टी अटैच करने का ये भी एक अच्छा बहुत ही आसान तरीका है। इस तरीके से आप आसानी से कमर पट्टी अटैच कर सकते हैं। देखिए कमर पट्टी हमने अटैच कर लिया है और यहाँ पर मैंने कच्ची सिलाई लगा दी है। बाद में हम इसमें तुरपाई कर लेंगे हाथ से। अब देखिए इतना हो जाने के बाद आपको Blouse Fitting करने से पहले यहाँ पर एक छोटा सा काम करना है। देखिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको आर्महोल को चेक कर लेना है।
उसके बाद दूसरी जो चीज़ है वो है आपको चेस्ट को चेक करना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। तो चलिए अब हम पीछे का पल्ला लेंगे और यहाँ पर हम सामने वाले पल्ले को रखेंगे और उसके बाद हम आर्मोल को चेक करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बैक आर्मोल चेक कर लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार से ऊपर की तरफ हमें हाफ इंच छोड़ देना है मार्जिन का शोल्डर के लिए और यहाँ पर हम चेक करेंगे हमारा आर्मोल। यहाँ पर ये सोलह इंच आर्मोल है, उसका आधा करते हैं तो ये आठ इंच हो जाएगा। तो आठ इंच यहाँ पर ये बराबर आ रहा है। अब हम देखिए सामने का पल्ला इसके ऊपर रखेंगे, बराबर मिला के रखना है। इस तरह से नीचे की तरफ बराबर मिला के रखेंगे, ऊपर शोल्डर से शोल्डर मिला के रखेंगे दोनों। और देखिए फिटिंग का जो यहाँ पे कट लगा हुआ है, दोनों कट्स को इसको बराबर आमने सामने रखना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्मोल का जो शेप है वो भी बराबर है। अब इसके बाद हमें चेक करना है चेस्ट का फोर्थ पार्ट, ठीक है। तो गड़बड़ यहीं पे होती है, जो सामने का पल्ला होता है हमारा katori blouse का, तो गड़बड़ यहीं पे होती है चेस्ट में। यही से आपका फिटिंग का जो प्रॉब्लम होता है यही से शुरू होता है। इसमें आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है कि आपको क्या करना है, ठीक है। अब देखिए इस ब्लाउज में चेस्ट साइज जो है वो अड़तीस इंच है, तो उसका फोर्थ पार्ट हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच लेंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए साढ़े नौ इंच को इस तरह से बराबर मिला के रखेंगे। ये जो यहाँ पे कट लगा हुआ है, यहाँ पर मैंने मार्किंग किया है, यहाँ से हमें देखिए इस तरह से नापना है साढ़े नौ इंच आगे की तरफ। ये देखिए यहाँ से हमारा ये बराबर होना चाहिए, आगे पीछे नहीं होना है। जब आपका आर्मोल बराबर है, परफेक्ट है, तो उसके हिसाब से आपको टेप को इस तरह से बराबर मिला के रखना है। और देखिए इस तरह से थोड़ा इसको खींचेंगे तो ये थोड़ा आगे की तरफ बढ़ता है और एक इंच तक यहाँ पे एक्स्ट्रा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से मैंने इसको खींचा तो ये इस तरह से बढ़ जाता है एक इंच तक। तो यहाँ पर एक इंच जो बढ़ रहा है तो यहाँ से आधा इंच जो है वो हुक पट्टी में चला जाएगा और आधा इंच तो एक्स्ट्रा है। अगर आप जैसे के वैसे ही यहाँ पर इसमें हुक पट्टी अटैच कर लेते तो आधा इंच का झोल यहाँ पे आ जाता बगल में, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ से आधा इंच जो है उसको कट कर लेना है, ये गलती आपको नहीं करना है। देखिए इस प्रकार से आपको बराबर प्रॉपरली इस तरह से चेक कर लेना है चेस्ट का फोर पार्ट। और यहाँ से देखिए इस तरह से मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग करने के बाद यहाँ पर हुकाई पट्टी के लिए आपको आधा इंच आगे की तरफ और मार्किंग कर लेना है। इस प्रकार से देखिए यहाँ पर इस तरह से टेप रखेंगे और आधा इंच तक इस तरह से मार्किंग कर लेना है। अब यहाँ पर जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कट करके अलग कर लेंगे। यही पे गलती होती है, यही गलती आपको नहीं करनी है, आपको बराबर चेक कर लेना है। क्योंकि देखिए कटोरी जब हम बढ़ाते हैं तो बढ़ाने के बाद वो कपड़ा जो है एक्स्ट्रा हो जाता है। कभी-कभी, कभी-कभी परफेक्ट तरीके से कट जाती है कटोरी और कभी-कभी एक्स्ट्रा हो जाता है। तो इसको आपको यहाँ से कट करके अलग कर लेना है। तो यहाँ पर हम इसको सीधा मिलाएंगे इस प्रकार से देखिए।
इस प्रकार से सीधा यहाँ पर मिला देंगे और जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर आ, हमें क्या करना है, चेस्ट का दसवां हिस्सा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर अड़तीस इंच चेस्ट है, तो यहाँ पर देखिए जो हमने लाइन खींची वहाँ से आधा इंच इस तरह से छूट जाएगा, देखिए हुक हुक पट्टी के लिए। और यहाँ पर देखिए इस प्रकार से ये आधा इंच छोड़ के हमें यहाँ पे नापना है चेस्ट का दसवां हिस्सा, ठीक है। तो यहाँ पर हम टेप को रखेंगे और देखिए अड़तीस इंच चेस्ट है तो ये लगभग पौने चार इंच या चार इंच आना चाहिए, उससे कम या ज़्यादा नहीं आना चाहिए। देखिए अगर आपका चेस्ट साइज चौंतीस इंच है तो वो साढ़े तीन इंच आएगा, छत्तीस है तो वो बराबर पौने चार इंच आएगा। इस प्रकार से आपको चेस्ट का दसवां हिस्सा वहाँ पर लेना है, ठीक है। तो देखिए अब हमने दोनों पल्लों को इस प्रकार से बराबर मिला के रखा है और दोनों पार्ट्स में से ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट करके अलग कर लेना है, ठीक है। तो देखिए इसको हम यहाँ से इस तरह से कट कर लेंगे और बराबर इसको सीधा कट कर लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे इसको कट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर हम इसको खोल देंगे और यहाँ पर हम सबसे पहले हुक पट्टी अटैच कर लेंगे, आई पट्टी अटैच कर लेंगे। तो इस पार्ट में हम हुक पट्टी अटैच करेंगे। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पे पौने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है, आप चाहे दो इंच की भी ले सकते हैं। अब चलिए जल्दी से हम हुक पट्टी अटैच कर लेंगे इस प्रकार से। अब देखिए यहाँ पर हुक पट्टी अटैच करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो कटोरी की जो चौड़ाई वो कम नहीं होनी चाहिए, बराबर रहनी चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पर हमने ये छः इंच की कटोरी की चौड़ाई रखी थी, तो छः इंच बराबर यहाँ पर आ रहा है। अगर आपका कम ज़्यादा हो रहा है तो आप एडजस्ट करके हुक पट्टी को अटैच कर लीजिएगा। देखिए कटोरी की चौड़ाई अगर आपके ब्लाउज के हिसाब से कम हो जाती है, कम हो रही है, तो आपको क्या करना है, हुक पट्टी को आपको कम सिलाई मार्जिन लेते हुए लगाना है, ठीक है। कम सिलाई मार्जिन रखेंगे और हुक पट्टी अटैच करेंगे। और अगर बराबर है तो आप आधा इंच का मार्जिन यहाँ पे सिलाई में दबा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने एक्स्ट्रा पट्टी कट कर लिया। अब ऊपर से भी हम कटोरी को बराबर यहाँ पर इस तरह से शेप में कट कर लेंगे। देखिए गोल शेप में मैंने इसको कट कर लिया। अब दूसरी तरफ हम आई पट्टी लगा लेते हैं। तो इस तरह भी हम उसी प्रकार से यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को अटैच कर लेंगे, ठीक है। तो अब देखिए इसके बाद इसको सीधा करेंगे और साइड साइड से इस तरह से थोड़ा थोड़ा कपड़ा फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा देंगे। अब इसके बाद देखिए इसको हम सीधी साइड पलटेंगे, ठीक है। तो ये जो मार्जिन वाला हिस्सा है ये बराबर पूरा कवर होना चाहिए। तो यहाँ पर हम इस तरह से इसको कवर करते हुए मार्जिन वाले हिस्से को इस पट्टी को पलटेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम इसको सिलाई लगा देंगे। तो इस प्रकार से आपको मार्जिन वाले हिस्से को कवर करते हुए आई पट्टी को यहाँ पे अटैच कर लेना है और एक सिलाई और लगाएंगे आधा इंच की दूरी से। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा पट्टी है तो उसको कट कर लेंगे इस प्रकार से। और देखिए इस तरफ भी हम कटोरी को बराबर कर लेंगे।
इस प्रकार से। अब देखिए इस प्रकार से हमने दोनों पार्ट्स को रेडी कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पर दोनों पार्ट्स रेडी करने के बाद आपको इस तरह से बराबर मिला के रखना है और चेक कर लेना है कि आपका दोनों पार्ट्स में से कोई छोटा बड़ा तो नहीं है। तो गले की तरफ अगर छोटा बड़ा है तो आपको बराबर कर लेना है। यहाँ पर हमारे दोनों पल्ले बराबर है, हमें यहाँ पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो देखिए अब इसके बाद हम फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए पीछे का पल्ला लेंगे और उसके सीधी साइड के ऊपर सामने का पल्ला रखेंगे और इस तरह से हम दोनों शोल्डर्स को अटैच कर लेंगे। तो आधा इंच का मार्जिन रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और दोनों तरफ पक्का कर लेना है। तो इस प्रकार से देखिए अब दूसरी तरफ का भी पल्ला हम यहाँ पे अटैच कर लेंगे। तो देखिए दोनों शोल्डर्स हमने अटैच कर लिए। अब शोल्डर में अगर आपके एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसको आप यहाँ से कट कर लीजिएगा। और देखिए शोल्डर्स अटैच करते हुए आपको ध्यान रखना है कि गले की तरफ आपका कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इस तरफ जहाँ आस्तीन लगाते हैं वहाँ पर अगर ज़्यादा होता है, कम ज़्यादा होता है तो आप उसको कट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप गले की तरफ कम ज़्यादा करेंगे और वहाँ से कट करेंगे गले की तरफ से तो आपकी शोल्डर्स उतरने की संभावना होती है, ठीक है। अब चलिए इसके बाद हम गले में पाइपिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स गले में पाइपिंग करने का भी परफेक्ट तरीका मैंने बताया हुआ है, वीडियो मैंने पहले शेयर किया हुआ है, उस वीडियो में आप डिटेल में देख सकते हैं। तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए गले में पाइपिंग कर लिया है अच्छे तरीके से। अब देखिए Blouse Fitting करने से पहले आपको एक काम और करना है। इस प्रकार से आपको पीछे के पल्ले में बिल्कुल सेंटर में मार्किंग कर लेना है इस प्रकार से। अब दोनों सामने और पीछे के पल्ले को आपको दोनों पल्लों को बराबर करना है। इस प्रकार से इस मार्किंग के साथ बराबर मिला के रखेंगे एक पल्ले को इस तरह से। देखिए बराबर मैंने सेंटर से मिला के रखा हुआ है हुक पट्टी को। और इस तरफ देखिए जो भी एक्स्ट्रा है उसको आपको कट कर लेना है। इसको आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको मिला के रखने के बाद इस प्रकार से टेप को रखना है और कमर का यहाँ पे फोर्थ पार्ट नापना है, ठीक है। तो चौंतीस इंच कमर है तो उसका फोर्थ पार्ट यहाँ पर साढ़े आठ इंच, तो साढ़े आठ इंच पर हम इस तरह से मार्किंग करेंगे और बाकी का जो है यहाँ पे मार्जिन रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको डेढ़ से पौने दो इंच का मार्जिन ले लेना है। और देखिए ऊपर की तरफ भी बराबर मिला के रखेंगे और यहाँ पर भी हम मार्जिन के लिए यहाँ पे मार्किंग करेंगे और बाकी का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करके अलग कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे और जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लेंगे। तो बराबर यहाँ पर इस तरह से मिला के रखना है सेंटर से इस पल्ले को और यहाँ पर बाकी का जो कपड़ा है उसको कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे इसको बराबर कर लिया। इसी प्रकार से हम दूसरे साइड भी इसको बराबर कर लेंगे। तो देखिए दोनों दोनों तरफ से मैंने यहाँ पे बराबर कर लिया है। इसी के साथ साथ आपको आर्मोल की तरफ से भी बराबर कर लेना है, कम ज़्यादा है तो उसको एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है और बराबर कर लेना है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर हम आस्तीन लगाएंगे। तो आस्तीन को मैंने इस तरह से रेडी करके रखा हुआ है और ये देखिए यहाँ पर मैंने जो मार्किंग किया हुआ है ये फ्रंट साइड का हिस्सा है आस्तीन का। तो फ्रंट साइड का हिस्सा आपका फ्रंट में आना चाहिए और बैक साइड का बैक साइड में आना चाहिए।
तो इस प्रकार से देखिए अब हम इसको बराबर शोल्डर का जो जॉइंट है वहाँ से आस्तीन को अटैच करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से इस तरह से आस्तीन अटैच करते हैं तो आपकी आस्तीन जो है दोनों तरफ बराबर लग जाती है। तो इस प्रकार से आपको आस्तीन को लगाना है, ये अच्छा तरीका है आस्तीन लगाने का। और देखिए इस प्रकार से यहाँ पर हम इसको पलटेंगे और डबल सिलाई लगाते हुए इस तरफ आएंगे और अब हम यहाँ पे बैक पार्ट की तरफ भी आस्तीन को अटैच कर लेंगे। तो इसी प्रकार से आपको दोनों तरफ आस्तीन लगा लेना है। तो एक तरफ का मैंने आपको यहाँ पे बताया है, इसी प्रकार से हम दूसरे तरफ भी आस्तीन को अटैच कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए आस्तीन को यहाँ पर पलट लेंगे और इस तरह से नाखून से क्रिच कर लेंगे। नाखून से क्रिच करने से यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। तो एक बार नाखून से ज़रूर क्रिच कर लीजिएगा। तो देखिए दोनों तरफ का मैंने आस्तीन यहाँ पे लगा लिया है। अब इसके बाद हम इसका ब्लाउज का फिटिंग कर लेंगे। तो देखिए सीधी साइड मैंने यहाँ पे ब्लाउज को पलट के रखा हुआ है और सीधी साइड से हमें इस तरह से बराबर जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए एक सिलाई लगाना है। तो किनारे किनारे हम एक सिलाई लगा देंगे। तो देखिए सिलाई हमने लगा दी है और एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ से हमने कट कर लिया। अब इसको हम उल्टी साइड पलटेंगे और उल्टी साइड पलट के हम किनारे किनारे एक सिलाई लगा देंगे। इस प्रकार से यहाँ पर बराबर अच्छे से मिला के रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो देखिए सिलाई हमने लगा दिया है। इसी प्रकार से हमें दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेना है। तो दूसरी साइड भी हम इस तरह से पकड़ेंगे और जॉइंट से जॉइंट्स मिला के रखते हुए सीधी साइड से इस तरह से किनारे से एक सिलाई चला देंगे और इसको उल्टी साइड पलट देंगे। तो देखिए सीधी साइड से सिलाई लगाने के बाद इसको मैंने उल्टा पलट दिया। उल्टा पलटने के बाद एक सिलाई और लगा दी है साइड साइड से। अब देखिए यहाँ पर हम आई पट्टी छोड़ के कमर का फोर पार्ट लेंगे। अब अपना हम फिटिंग नाप डाल रहे हैं यहाँ पर, तो साढ़े आठ इंच पर इस तरह से मार्किंग कर रहे हैं। तो आई पट्टी छोड़ के इसको नापना है, ठीक है, कमर को। और देखिए चेस्ट का भी फोर्थ पार्ट लेंगे तो इस प्रकार से आई पट्टी को छोड़ के ही हमें यहाँ पे टेप को रखना है और चेस्ट का यहाँ पे फोर्थ पार्ट लेना है साढ़े नौ इंच, अड़तीस इंच चेस्ट है तो उसका साढ़े नौ इंच यहाँ पे आना चाहिए। और आर्मोल बराबर आठ इंच आ रहा है। अब आस्तीन की मोहरी है छः इंच, तो इस प्रकार से हम यहाँ पे छः इंच पर मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से छः इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे। अब तीनों निशानों को मिलाते हुए हमें यहाँ पे एक सीधी लाइन खींच देनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आपकी फिटिंग की सिलाई जो है वो बिल्कुल सीधी आती है। तो यही कुछ छोटी-छोटी बातें होती है फिटिंग से संबंधित, Blouse Fitting से संबंधित मैं आपको बहुत सी टिप्स देती रहती हूँ अपने वीडियो के माध्यम से, तो आपको वो देखना है, समझना है। और इसी प्रकार से आपके भी ब्लाउज में फिटिंग की जो सिलाई है वो बिल्कुल सीधी आएगी। तो आपको क्या करना है, वीडियो को बस पूरा देखना है, समझना है। आप वीडियो पूरा देखते नहीं हो तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए मैंने फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद एक दो सिलाई यहाँ पे एक्स्ट्रा लगा दी है मार्जिन के लिए। तो इसी प्रकार से हम दूसरे साइड भी फिटिंग कर लेंगे। तो देखिए दूसरी साइड भी हमने यहाँ पे इस तरह से मार्किंग कर लेना है फिटिंग का। तो फिटिंग नाप डालेंगे यहाँ पर, आस्तीन का यहाँ पे मार्किंग करेंगे छः इंच पर, छः इंच मोरी है और आर्मोल यहाँ पर आठ इंच है, तो इस प्रकार से आठ इंच पर मार्किंग करेंगे। इस प्रकार से पकड़ेंगे ऊपर की तरफ शोल्डर से आपको बराबर मिला के रखना है टेप को और आठ इंच पर मार्किंग करना है। नीचे की तरफ हम मार्किंग करेंगे कमर के लिए। कमर का फोर पार्ट लेंगे यहाँ पर चौंतीस इंच का, यहाँ पे साढ़े आठ इंच लेंगे। तो हुक पट्टी की तरफ आपको बराबर टेप को पूरा मिला के रखना है और साढ़े आठ इंच पर मार्किंग कर लेना है। अब तीनों निशानों को मिलाते हुए हमें फिटिंग की सिलाई डाल देनी है। तो चलिए यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई डाल देते हैं। तो इस प्रकार से देखिए हमने सिलाई डाल दी, एक दो सिलाई एक्स्ट्रा और डाल देंगे। तो इस प्रकार से हमने फिटिंग कर ली। अब देखिए फिटिंग करने के बाद भी आपको एक काम और करना है। इस प्रकार से आपको आई पट्टी छोड़ के यहाँ पर इस तरह से टेप को लगा के नापना है कमर को। तो चौंतीस इंच कमर है तो ये बराबर चौंतीस इंच यहाँ पर आना चाहिए, नहीं आता है तो उसको आपको यहाँ पे सिलाई लगा के बराबर कर लेना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये साढ़े चौंतीस इंच आ रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम इसको चार से डिवाइड करते हैं तो ये थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे हमें सिलाई लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों तरफ हमें इस प्रकार से बिल्कुल एक एक पॉइंट पर यहाँ पे सिलाई लगानी है, एक पॉइंट दूरी से। तो इस प्रकार से सिर्फ कमर में ही हमको टाइट करना है, बाकी हमें कहीं पर भी टाइट नहीं करना है, ना चेस्ट में ना आस्तीन में। तो इस प्रकार से देखिए हमने यहाँ पे कमर पे इस तरह से थोड़ी-थोड़ी सिलाई लगा के कमर को टाइट कर लिया। तो अब यहाँ पर हम इसको नापते हैं तो ये बराबर चौंतीस इंच यहाँ पे आ रहा है। तो इस प्रकार से देखिए आपके ब्लाउज़ की जो फिटिंग है आपको परफेक्ट तरीके से करनी है, सभी मेजरमेंट्स को नापना है ब्लाउज़ की फिटिंग करने के बाद। अब देखिए कमर को हमने नाप लिया, अब इसको ब्लाउज को सीधा करते हैं और, और चेस्ट को भी हम एक बार ज़रूर नापेंगे। तो चलिए इसको हम सीधा कर लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए इस प्रकार से इसको बराबर सीधा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर कितना अच्छे से साइड फिटिंग आया हुआ है, बिल्कुल सीधा है। तो इस प्रकार से आपका साइड फिटिंग आना चाहिए। तो चलिए अब हम इसको सीधा करने के बाद इसका चेस्ट भी यहाँ पे नाप लेते हैं। तो देखिए चेस्ट का फोर्थ पार्ट नापेंगे यहाँ पर अड़तीस इंच का, यहाँ पे साढ़े नौ इंच आना चाहिए। तो इस प्रकार से अब देखिए फिटिंग करने के बाद जो है हमारा यहाँ पे फोर पार्ट जो है चेस्ट का बराबर साढ़े नौ इंच आ रहा है। तो इसी प्रकार से आपके ब्लाउज में भी फिटिंग करने के बाद आपको नाप लेना है। इसी प्रकार से आपके जो भी मेजरमेंट्स है परफेक्ट आने चाहिए। तो दोनों तरफ आपको नापना है। देखिए आई पट्टी की तरफ भी नापना है, हुक पट्टी की तरफ भी नापना है। तो हमने यहाँ पे दोनों तरफ नापा, दोनों तरफ हमारा जो चेस्ट का मेजरमेंट है, कमर का मेजरमेंट है, सब बराबर है। इसी प्रकार से आपको परफेक्ट तरीके से ब्लाउज की फिटिंग करना है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.